हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है डिवाइड द फॉलोइंग. हमें डिवाइड करना 306 को हमें डिवाइड करना किससे? 8 से। मीन 8 से मुझे डिवाइड करना 306 को। अब भाई 8 की टेबल 30 तक बोलनी है। इसके लिए क्या 8 की टेबल में 30 आता? अगर हम बोलेंगे 8 वन जो कितना होता? 8 होता। 8 टू जो हमारा कितना होता? 16 होता है। 8 थ्री जो हमारा कितना होता? 24 होता है। वो एट फोर जो हमारा कितना होता? 32। भाई एट फोर जो 32, यहाँ तो हमारा 30 है, तो 32 क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि 32 बड़ा हो जाएगा किससे? 30 से। तो हमें छोटा लिखना होता तो हम इससे पहले वाला देखेंगे क्या है, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। तो भाई तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, यहाँ से कैरी यहाँ टेन हो गया, टेन में फोर गया सिक्स, यहाँ टू बच गए, टू में टू गए जीरो, ये आ जाएगा यहाँ। क्या एट की टेबल सिक्सटी सिक्स तक जाती है? तो एट फाइव जो हमारा कितना होता है भाई? फोर्टी होता है। एट सिक्स जो हमारा होता है फोर्टी एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, एट एट जा सिक्सटी फोर और एट नाइन जा seventy two. Again seventy two बड़ा हो जाएगा तो नियरेस्ट क्या आ रहा? सिक्सटी फोर, तो eight time sixty four, six में से फोर गए टू। अब यहाँ हमारे पास कोई डिजिट नहीं तो ये हमारा रिमाइंडर हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा? रिमाइंडर। ओके, ऐसे देखो भाई सेवन की टेबल मुझे कहाँ तक बोलनी? थ्री जीरो जीरो एट तक। सबसे पहले सेवन की टेबल थर्टी तक बोलेंगे। भाई सेवन वन जो हमारा क्या होता है? सेवन होता है। सेवन टू जो हमारा कितना होता है? फोर्टीन होता है। सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। भाई यहाँ तो थर्टी है, थर्टी फाइव तो लिख नहीं सकते, क्यों? बड़ा हो जाएगा। तो क्या आएगा भाई? सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, कैरी आएगी टेन हो जाएगा। टेन में से एट गया टू, यहाँ टू बच गया, टू में टू गए जीरो, ये यहाँ। अब सेवन ट्वेंटी आ रहा है, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो बड़ा हो जाएगा, तो क्या कहेंगे? सेवन टू जा फोर्टीन। यहाँ अगेन यहाँ आएगी कैरी तो टेन हो जाएगा, टेन में फोर गया सिक्स, और यहाँ हमारा क्या हो जाएगा भाई? वन हो जाएगा, वन में से वन गया जीरो, ये आएगा यहाँ। क्या सेवन की टेबल में हमारा सिक्सटी एट आता है? तो सेवन सिक्स जा हमारा कितना होता है भाई? <clears throat> सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री और सेवन टेन जो हमारा क्या होता है? सेवेंटी होता है। भाई सेवेंटी तो लिख नहीं सकते, ग्रेटर हो जाएगा, तो क्या सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, तो सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, एट में थ्री गए फाइव, अब कोई डिजिट नहीं है तो ये रिमाइंडर हो गया। ओके।